जैश्री कृष्णा इस अधाय में भगवान हमें अपनी सारी महमा अर्थात अपना तत्व ग्यान बताते हैं। वैसे ये वो ग्यान होता है जिसको आप जान जाए और समझ जाए तो इसके बाद कुछ जानने के लिए नहीं रह जाता। ये ग्यान ही संपूर्ण जीवन का आधार है जो भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को बता रहे है और उनके माध्यम से हम जान रहे हैं। और जो तक्व ज्यान को समझ ले वो हर परिस्थिती में सुख से ही रहता है और इसमें भगतों का ही भला होता है। चलिए अब आरम करें। श्री भगवान बोले है पार्थ अनन्य प्रेम से मुझ में आसक चित तथा अनन्य भाव से मेरे परायन होकर योग में लगे हुए तुम जिस प्रकार से संपूर्ण विभूती बल एश्वर्यादी गुनों से यूगत सब के आत्रूप मुझ को संशेरहत जानोगे उसको मैं तुम्हारे लिए इस विज्ञान सहित तत्व ज्यान को संपूर्ण तया कहूंगा जिसको जानकर संसार में फिर और कुछ भी जानने योग्य शेष्ट नहीं रह जाता हजारों मनुशियों में कोई एक मेरी प्राप्ती के लिए यत्म करता है और उन यत्म करने वाले योगियों में भी कोई एक मेरे बरायन होकर मुझ को तत्वस से अर्थात यथार्थ रूप से जानता है प्रित्वी, जल, अग्मी, वायू, आकाश, मन, बुद्धी और अहनकार भी इस प्रकार ये आठ प्रकार से विभाजित मेरी प्रकृती है यह आग प्रकार के भिदो वाली तो अप्रा अर्थात मेरी जर्ण प्रकृती है और है महाबाहो इससे दूसरी को जिससे ये संपूर्ण जगत भारं किया जाता है मेरी जीवरूपा परा अर्थात चेतन प्रकृती जानो हे अर्जुन तुम ऐसा समझो कि संपूर्ण भूत इन दोनों प्रकृतियों से ही उत्पन होने वाले है और मैं संपूर्ण जगत का प्रभव तथा प्रले हूँ संपूर्ण जगत का मूल कारण हे घनंजे मुझसे बिन दूसरा कोई भी परम कारण नहीं है ये संपूर्ण जगत सूत्र में सूत्र के मनियों के सद्रिश मुझ में गुन्था हुआ है हे अर्जुम मैं जल में रस हूँ, चंग्रमा और सूर्य में प्रकाश हूँ, संपूर्ण वेदों में ओनकार हूँ, आकाश में शब्द और पुरुशों में पुरुशत्वा हूँ मैं पृत्वी में पवित्र, शब्द, स्पर्ष, रूप, रस, गंध से इस प्रसंद में इनके कारत रूप्त मात्राओं का ग्रहन है इस बात को स्पष्ट करने के लिए उनके साथ पवित्र शब्द जोड़ा गया है गंध और अग्णी में तेज हुँ तखा संपूर्ण भूतों में उनका जीवन हुँ और तपस्वियों में तप हुँ ये अर्जुवफ.. तुम संपूर्ण भूतों का सनातन बीथ मुझ को ही जानाद तेज़स्मियों का तेज़ हूं। ये भरतश्वेश। मैं बल्वानों का आसक्ति और कामनाओं से रहिद बल अर्थाक सामर्थ्य हूं और सब भूतों में धर्ण के अनुकूल अर्थाक शास्त के अनुकूल काम और भी जो सत्वदुन से उठवन होने वाले भाव हैं उन सब को तुम मुझ से ही होने बाले हैं ऐसा जानो परंतु बास्तव में उन्मे में और वे मुझ में नहीं है। कुनों के कार्य रूप साथविक, राजस और तामस इन तीनों प्रकार के भावों से ये सारा संसार प्राणिसमदाय मोहित हो रहा है इसलिए इन तीनों गुलों से परेमुच अविनाशी को नहीं जानता। क्योंकि ये अलोकिक अर्थात अती अध्भुत्विगुन मही मेरी माया बड़ी बुस्तर है, परंतु जो पुरुष केवल मुझको ही निरंतर भजते हैं, वे इस माया को उलनगन कर जाते हैं, संसार से तर जाते हैं। माया द्वारा जिनका ग्यानधरा जा चुका है, ऐसे आसुप स्वभाव को धारन किये हुए, मनुशियों में नीच, दूशित कर्ण करने वाले मून लोग मुझको नहीं भजते हैं। ये भरत्वन्शियों में श्वेश तर जियूँंअ, उत्तम कर्न करने वाले अर्थार्थी, संसारिक पदार्थों के लिए भज़ने वाला, आट असिंकित्मिवारन केलिए भजने वाला, जिग्यासु, मेरे को य特ाथूप से जानने की इक्षा से भजने वाला और ग्यान परन्तु ज्ञानी तो मेरा स्वर्यूप ही है ऐसा मेरा मत है क्योंकि वह मत्गत्मन गुद्धिवाला ज्ञानी भक्त अति उत्तम गतिस्वरूप मुझ में ही अच्छी प्रकार स्थित है बहुत जन्मों के अंत के जन्म में तत्व ज्ञान को प्राक्त पुरुष सब कुछ वासदेवी है इस प्रकार मुझ को भचता है वह महात्मा अत्यंत दुरलब है उनोन भोगों की कामना द्वारा जिनका ग्यान हरा जा चुका है वे लोग अपने स्वभाव से प्रेरित होकर उस उस नियम को धारन करके अन्य देवताओं को बचते हैं अर्थात पूछते हैं जो जो सकॉम भच्ट जिस जिस देवता के स्वरुन को श्रद्धा से पूझना चाहता है उस उस भच्ट की श्रद्धा को मैं उसी देवता के प्रती स्थिर करता हूँ वह पुरुष उस श्रधा से युक्त होकर उस देवता का पूजन करता है और उस देवता से मेरे द्वारा ही विधान किये हुए उन्हेशित भोगों को निंसन देव प्राप्त करता है परंतु उनाल्ग बुद्धिवालों का वह फल नाशवाल है तथा वे देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं और मेरे भक्त चाहे जैसे ही बजे अंत में वे मुझको ही प्राप्त होते हैं बुद्धिहीं पुरुष मेरे अनुतम अविनाशी परम भाव को न जानते हुए मन इंद्रियों से परे मुझ सिच्छिदानुकन परमात्मा को मनुष्य की भाती जनकर व्यक्ति भाव को प्राम्ठ हुआ मानते हैं अपनी योगमाया से छिपा हुआ मैं सबके प्रत्यक्ष नहीं होता इसलिए ये अज्यानी जन समुदाय मुझ जिन्वरहित अविनाशी परमेश्वर को नहीं जानता और फात मुझ को जिन्ने मरने वाला समझता है हे अर्जुन पूर में व्यतीत हुए और वर्तमान में स्थित तथा आगे होने वाले सब भूतों को मैं जानता हूँ परंतु मुझ को कोई वी श्रद्धा भक्ति रहित पुरुष नहीं जानता हे भरत्वंशी अर्जुन संसार में इच्छा और वेश से उत्पन सुप दुखादी द्वंद्वरूप मोह से संपूर्ण प्रानी अत्यन्त गेता को प्राप्थ हो रहे हैं परंतु मिश्काम भाव से श्वेष्ट कर्मों का आचरंग करने वाले जिन पुरुषों का पाप नश्ठ हो गया है वे राख वेश्चनित ग्वंद्वरूप मोह से मुप्त ब्रिण श्री भक्त मुझ को सब प्रकार से बचते हैं जो मेरे शरण होकर जरा और मरं से छूटने के लिए यत्म करते हैं वे पुरुष उस ब्रह्मा को संपूर्ण अध्यात्म को संपूर्ण कर्म को जानते हैं जो पुरुष अधिबूत और अधिदेव सहित तथा अधिय के सहित सबका आत्म रूप मुझे इंतकाल में भी जानते हैं वे युगचित वाले पुरुष मुझे जानते हैं अर्ठात प्राप्थ हो जाते हैं इस प्रकार भ्रमविद्या का योग करवाने वाले शास्त श्रीमत भगवद गीता रूपी उपनिशत में श्रीक्रिश्न और अर्जुन के संबाद रूपी ग्यान विग्यान योगनाम वाला साथवा अध्याय संपूर्ण हुआ इसके बाद हम गीता का आथवा अध्याय पढ़ेंगे जैश्वी कृष्णा